गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब कुशल मंगल होंगे, एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, परिवार के साथ व्यस्त होंगे और होना भी चाहिए। मैं मोना कौशिक, स्वागत है आप सभी का हमारे channel VMVP love family vlog में। तो आज का जो ब्लॉग है वो स्टार्ट कर रही हूँ एक ऐसी ऐतिहासिक परंपरा जो सदियों वर्ष से चली आ रही हैं, उसके बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगी। थोड़ा स्टार्टिंग में, बट आप खुद देखिएगा आगे। स्टार्टिंग में आपको देखने में थोड़ा सा अटपटा ज़रूर लगे। इतिहास के पन्नों पर लिखी एक गाथा है, आस्था और विश्वास की परिभाषा है। जी हाँ, आज मैं आपको एक ऐसी ऐतिहासिक कथा के बारे में बताने जा रही हूँ। 500 साल पुरानी परंपरा चली आ रही है। जी हाँ, सौर घाटी पिथौरागढ़ के कुमौर से ही आपको बताना चाहूँगी। पिथौरागढ़ को मिनी कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो उत्तराखंड के लोगों को तो सभी को पता होगा, जिनको बाहर के लोगों को नहीं पता अदर स्टेट को, उनको बता रही हूँ। पाँच शताब्दी से चली आ रही ये परंपरा रहस्यमयी यात्रा है। पहाड़ की अद्भुत शौर्य गाथा है। इस पौराणिक गाथा का नेपाल रहस्य बताऊँ तो कहा जाता है कि 500 वर्ष पूर्व पिथौरागढ़ के कुमाऊं गांव के निवासी चार महर भाई नेपाल के इंद्र यात्रा नामक पर्व में हिस्सा लेने के लिए गए थे, जहां उन्हें वहां के तत्कालिक नरेश द्वारा ये मुखौटा भेंट के स्वरूप दिया गया था। तभी से सौर घाटी में ये आस्था, संस्कृति और मनोरंजन का प्रतीक माने जाने वाला हिल यात्रा पर्व मनाया जा रहा है। पाँच शताब्दी से चले आ रहे इस पर्व में लोगों की आस्था में कभी कोई कमी नहीं आई। इसी आस्था का उदाहरण भी इस बार की हिल यात्रा में देखने को मिला। यात्रा के दौरान एक मकान की छत पर लोगों की संख्या अधिक होने की वजह से छत ढह गई, किंतु किसी प्रकार की हताहत नहीं हुई। ये गनीमत है और भगवान की कृपा से इसकी भनक मैदान पे पचास हजार से अधिक लोगों को नहीं हुई, अन्यथा भगदड़ मचने के चलते बड़ा हादसा हो सकता था। वीडियो में जुड़े रहें। रोमांचित गाथा जानने के लिए एक ऐसी lakhiya bhoot की गाथा, जिसकी तुलना प्रजापति दक्ष का सिर काटने वाले महादेव शिव के रौद्र रूप से की जाती है। lakhiya bhoot की गाथा, जिसकी तुलना प्रजापति दक्ष का सिर काटने वाले महादेव शिव के रौद्र रूप से की जाती है। वही रूप जब प्रसन्न होता है तो आशीर्वाद देता है और क्रोध में आने पर प्रलयकाली बन जाता है। आज मैं उसी lakhiya bhoot की गाथा आप लोगों को बताने जा रही हूँ। ये आस्था की ऐसी गाथा है जहाँ अच्छे अच्छे नतमस्तक हो जाते हैं। इसी पौराणिक शौर्य यात्रा को हिल यात्रा के रूप में निकालते हैं। इस रोमांचकारी यात्रा का संबंध नेपाल से जुड़ा है। इसका रहस्य भी आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। हिल यात्रा की इस यात्रा में लोग lakhiya bhoot को देखने के लिए भारी संख्या में सड़कों और घरों की छतों पर एकत्रित हो जाते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आस्था और विश्वास की भीड़ इस कदर उमड़ती है जैसा पूरा पहाड़ हिल यात्रा देखने के लिए झुक गया हो। सौर घाटी पिथौरागढ़ का यह परंपरागत पर्व वहाँ के लोगों को एक सूत्र में बांधता है और इस lakhiya bhoot यात्रा में कोई बैल बनता है तो कोई हिरन बनता है। माना जाता है भूत का पात्र अगर क्रोध में हो तो नाश कर देता है और वही वह यात्रा में प्रसन्न मुद्रा में होता है तो जिंदगी संवार देता है। आशा करती हूँ कि आपको आज का जो ये शौर्य गाथा हिल यात्रा की जानकारी आप पाकर आपको आनंद आया होगा। तो मैं भी जब तक पिथौरागढ़ में रही इस यात्रा में सम्मिलित होने का सौभाग्य प्राप्त होता रहा। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अपना प्यार आशीर्वाद ऐसे ही बनाए रखेगा, हमेशा सपोर्ट करते रहिएगा। आज तो लखिया बाबा के नाम पे आप तो बनता ही है, एक लाइक तो बनता ही है, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं जो भी ऊटपटांग कहें या बोरिंग कहें, जो कुछ मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके नोटिफिकेशन में आपको फ़ौरन मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा तब तक अपना और अपनों का। तो इसके बारे में ज़रूर बताइए। बोले जय लखिया बाबा की। तो प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अपना प्यार आशीर्वाद ऐसे ही बनाए रखिएगा और अपना भी ख्याल रखिएगा और अपनों का भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, प्रणाम, पहला, जय हिंद, जय भारत।